तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी इम्पॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्केट के बारे में। मार्केट में क्या चल रहा है उसको थोड़ा ब्रीफ में हम यहाँ पर समझेंगे। लेकिन जो मेन एजेंडा है इस वीडियो का वो है chemical sector को कवर करना, क्योंकि chemical sector में काफ़ी सारी चीज़ें अभी अच्छी नज़र आ रही हैं, वो हम यहाँ पर थॉट प्रोसेस समझने वाले हैं। साथ ही साथ एट स्टॉक्स आपके साथ मैं कवर करूँगा, दो स्टॉक्स और हैं वो भी हम बात करेंगे, लेकिन मेन केमिकल के आठ स्टॉक्स आपके साथ यहाँ पर मैं शेयर करने वाला हूँ। टेक्निकल एनालिसिस हम उन स्टॉक्स का करने वाले हैं, क्या यहाँ पर बाइंग करनी है, क्या लेवल्स है, वो भी समझेंगे। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो के साथ बने रहिए। सबसे पहले बात करते हैं Nifty फिफ्टी की। तो आज के दिन आप देखेंगे ऑलमोस्ट फ्लैट ही हमको मार्केट देखने को मिला है। हालांकि जब से यहाँ पर असेंबली इलेक्शंस के रिजल्ट आए हैं मार्केट में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। तो run up to the Lok Sabha election मुझे लगता है मार्केट यहाँ से हज़ार पॉइंट्स और ऊपर जा सकता है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें अभी आप देखेंगे तो इन प्लेस नज़र आ रही है। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, मार्केट पॉइंट ऑफ व्यू से, अर्निंग्स पॉइंट ऑफ व्यू से, और जो मैक्रो पॉइंट ऑफ व्यू से भी बात की जाए, global macro point of view से भी, तो वो भी सारी चीज़ें अभी स्टेबलाइज होती हुई नज़र आ रही है। तो मुझे लगता नहीं यहाँ पर बहुत बड़ी करेक्शन आने वाली है, लेकिन मार्केट अगर साइडवेज रहा थोड़ा सा भी तो एक शानदार वापस से हमको अप साइड रैली देखने को मिल सकती है। अब एक और चीज़ अच्छी यहाँ पर क्या हो रही है वो यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर एफ I S ने पिछले, मतलब दिसंबर की बात कर रहा हूँ, टिल टुडे एट्टी एट हंड्रेड करोड़ की यहाँ पर बाइंग करी है। अगर मैं नवंबर की बात करूँ तो आप देखिए नवंबर में करीब करीब इन्होंने पाँच छः हज़ार करोड़ के आसपास की बाइंग की थी, लेकिन अभी छः तारीख तक में ही करीब नौ हज़ार करोड़ की बाइंग यहाँ पर हो चुकी है। तो एफ I S यहाँ पर पूरे चांसेस हैं लौटते हुए आते हुए देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर अब एक श्योरिटी सी नज़र आ रही है कि जब सेंट्रल, जब यहाँ पर सेंट्रल इलेक्शंस होंगे, लोकसभा इलेक्शंस होंगे, तो यहाँ पर करंट गवर्नमेंट यहाँ पर अच्छे खासे वर्डिक्ट के साथ वापस आ सकती है। और जो पॉलिसी कंटिन्यूएशन का एक फैक्टर रहता है जिसको मार्केट पसंद करता है, यहाँ पर जो एक कंटिन्यूएशन वाली चीज़ें हैं, मार्केट को स्टेबिलिटी पसंद है, वॉलेटिलिटी अनसर्टेनिटी पसंद नहीं है, तो वो चीज़ें यहाँ पर फैक्टर इन होती हुई अभी ऑलरेडी हमको डिस्काउंट होती हुई नज़र आएंगी। तो एक अच्छी चीज़ है, एफ आईज आते हुए नज़र आएंगे, बड़ा इन्फ्लो हमको मार्केट में आता हुआ देखने को मिल सकता है। और इसकी वजह से हो सकता है कि हमको अब लार्ज कैप्स में बाइंग होती हुई देखने को मिले, जैसा कि मैं लगातार आपको कह रहा हूँ इतने दिनों से। हमने इस वीडियो में भी बात करी थी कि लार्ज कैप पे आप ध्यान रखिए, लार्ज कैप को अब इग्नोर मत कीजिएगा। ऐसा नहीं है स्मॉल कैप मिड कैप में ही अपना पूरा portfolio कॉन्सेंट्रेशन दे रहे हैं, लार्ज कैप भी आपके portfolio का पार्ट होना चाहिए, क्योंकि जब बड़ा पैसा आएगा मार्केट में, एफ आईज आएंगे, तो कहीं ना कहीं लार्ज कैप आपको भागते हुए देखने को मिलेंगे, चाहे वो प्राइवेट बैंक्स हों या फिर एफ एम सी जी जायंट्स हों या फिर दूसरे, अ, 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 अगर हम बात करें फॉर दैट मैटर IT की बड़ी कंपनीज हों या फिर सीमेंट की बड़ी कंपनीज हों and so on so forth, यहाँ पर सब भागते हुए नज़र आ सकते हैं। तो आप ज़रूर लार्ज कैप पे फोकस रखिए, उसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। लेकिन एक बात ज़रूर ध्यान रखनी है कि अभी मार्केट का मूड यहाँ पर ग्रीड में देखने को मिल रहा है। तो ग्रीड यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि I P Os अच्छे आए हैं, काफ़ी सारे I P Os अभी ज़बरदस्त उनका लिस्टिंग होती हुई देखने को मिल रही है, गेन ज़बरदस्त होते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं भी अभी ग्रीड का यहाँ पर माहौल है, तो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव नहीं होना है। लेकिन हाँ, लार्ज कैप में अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो आप बाय कीजिए। और पर्टिकुलरली जो सेक्टर अभी नहीं चले हैं, देखिए बुल रन में होता क्या है कि सेक्टर रोटेशन हमको देखने को मिलता है, हर सेक्टर यहाँ पर पार्टिसिपेट करता है, तो सेक्टर रोटेशन अभी होता हुआ देखने को मिलेगा। जो सेक्टर परफॉर्म नहीं कर रहे थे वो सेक्टर परफॉर्म करेंगे, जो सेगमेंट परफॉर्म नहीं कर रहा था वो सेक्टर अब परफॉर्म कर सकते हैं run up to the Lok Sabha election. तो अब यहाँ पर एक सेक्टर की मैं बात ज़रूर करूँगा, वो है दोस्तों chemical sector, जिसने पिछले दो ढाई साल में बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं किया है। एक तरह से अंडर ओन्ड सेक्टर यहाँ पर हमको देखने को मिला है, लेकिन अब यहाँ पर कहीं ना कहीं सेक्टर में वापस से हरियाली लौटती हुई देखने को मिल रही है। सबसे पहले मैं बात करूँगा यहाँ पर पहली जो कंपनी है डुओपोली सेगमेंट में बालाजी अमाइंस। यहाँ तो देखिए बालाजी अमाइंस में काफ़ी दिक्कतें हमको देखने को मिली, रिजल्ट अच्छे नहीं आए, लेकिन एक कहीं ना कहीं एक ज़बरदस्त बेस यहाँ पर हमको पिछले आठ नौ महीने में बनता हुआ देखने को मिला है। बेस फॉर्मेशन की ज़बरदस्त यहाँ पर प्रक्रिया चली काफ़ी लंबे समय तक, लेकिन आज स्टॉक में करीब बारह तेरह परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। ज़बरदस्त बाइंग के साथ आज यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक हमको अपसाइड में रैली दिखाता हुआ देखने को मिला है। 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देखने को मिली है। हो सकता है यहाँ पर स्टॉक कंसोलिडेट करे, थोड़ा रिट्रेस करे, लेकिन स्टॉक फिर से ऊपर जा सकता है क्योंकि सेक्टर में अब वापस से पैसा आता हुआ देखने को मिल सकता है। 60% की करेक्शन के बाद बालाजी अमाइंस यहाँ पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है। And same goes with the alkyl amines, उसको भी आप जरूर कंसिडर कर सकते हैं। बालाजी अमाइंस वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से यहाँ पर एक बेटर बेट नजर आती है। तो बालाजी अमाइंस में आप डेफिनेटली यहाँ पर रिट्रेसमेंट पे इसको वापस से एस I P इसमें कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखना है, शॉर्ट टर्म का नज़रिया यहाँ पर नहीं रखना है। देखिए टेक्निकली मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, टेक्निकली यहाँ पर चीज़ें अच्छी होती हुई नज़र आ रही है, टेक्निकल एक बेस बनता हुआ नज़र आ रहा है। हालांकि फंडामेंटल अभी भी इतने इंप्रूव नहीं हुए हैं, इस बार के क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे नहीं आए थे। नेक्स्ट क्वार्टर में अगर रिजल्ट अच्छे आए तो मुझे लगता है ये स्टॉक यहाँ से उस टाइम तक काफ़ी ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि टेक्निकल इंडिकेटर हमको पहले ही यहाँ पर पता चल जाते हैं कि भैया कुछ ना कुछ आगे अच्छा होने वाला है। और कहीं ना कहीं जो कैपेसिटीज़ हैं इनकी ऑलमोस्ट यहाँ पर आप देखेंगे तो हर कंपनी ने केपेक्स किया है, केमिस्ट, chemical सेगमेंट में स्पेसिफिकली काफ़ी काफ़ी केपेक्स हुआ है। और जैसे ही यहाँ पर डिमांड आएगी ये कहीं ना कहीं ऑपरेटिंग लेवरेज हमको मिलता हुआ देखने को मिलेगा इन सारी कंपनीज में। तो अगर आपका लंबे समय का नजरिया है तो chemical sector को बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है। यहाँ पर इनफैक्ट आपको बाइंग अपॉर्चुनिटीज तलाश करनी है। तो पहली अपॉर्चुनिटी बालाजी अमाइंस में करंट मार्केट प्राइस पे नजर आ रही है। सेकंड अपॉर्चुनिटी है दोस्तों यहाँ पर आरती इंडस्ट्रीज। आरती इंडस्ट्रीज में भी करीब करीब देखिए छप्पन सत्तावन परसेंट की करेक्शन देखने को मिली है। एक अच्छा बेस यहाँ पर बनता हुआ देखने को मिला, ये वाला बेस देखिए मार्च 2023 से एक अच्छा बेस, उसके बाद एक डाउनवर्ड ट्रेंड का ब्रेकआउट देखने को मिला। अपने मूविंग एवरेज के ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। एक मेजर रेजिस्टेंस, जो ये वाला रेजिस्टेंस था इसका, उसको अभी ब्रेकआउट दे चुका है और नीचे वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं। तो आरती इंडस्ट्रीज जिस प्रकार का केपेक्स ये कंपनी कर रही है, जिस प्रकार की एक्सपर्टीज़ है, इसको इग्नोर नहीं कर सकते। करंट मार्केट प्राइस पे ये भी बाय है फॉर लॉन्ग टर्म। थर्ड है यहाँ पर फाइन ऑर्गेनिक्स, एक और मार्केट लीडर कंपनी। इसमें भी ज़बरदस्त गिरावट हमको देखने को मिली क्योंकि पूरे केमिकल जो सेगमेंट था उसमें देखने को मिली गिरावट, फाइन ऑर्गेनिक्स में भी देखने को मिली, नंबर भी अच्छे नहीं आए। लेकिन अब यहाँ पर देखिए कहीं ना कहीं एक टेक्निकल बेस बनता हुआ नजर आ रहा है। अच्छी company, debt free company, long term opportunity at this point नजर आ रही है। फाइन ऑर्गेनिक्स में ज़रूर करंट मार्केट प्राइस पे एवरेज यहाँ पर कर सकते हैं या फ्रेश बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर deepak nitrite, एक और शानदार कंपनी, एक और शानदार मैनेजमेंट। इसमें भी काफ़ी लंबा कंसोलिडेशन चल रहा है। स्टॉक आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक हायर लोज की यहाँ पर फॉर्मेशन में चलता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए ये पहले ये डबल BOTTOM था, फिर उसके बाद higher lows then higher low. तो यहाँ पर एक अच्छा पैटर्न फॉर्मेशन deepak nitrite पर बनता हुआ देखने को मिल रहा है और इस बार के नंबर भी deepak nitrite के अच्छे आए थे, तो कहीं ना कहीं आगे क्वार्टर भी अब इम्प्रूव्ड देखने को मिलेंगे। तो deepak nitrite भी करंट मार्केट प्राइस पे बाय है। और आपको देखिए शॉर्ट टर्म नज़रिया नहीं रखना है। अगर आप शॉर्ट टर्म थॉट प्रोसेस या माइंडसेट से इन्वेस्टिंग करेंगे तो फिर आपको ऐसा लगेगा यार अभी ये दस परसेंट गिर गया, फिर इसको बेचना है, फिर मैं जब बेच देता हूँ अभी फिर दस परसेंट गिरेगा तब मैं खरीद लूँगा तो मुझे फ़ायदा होगा, फिर वो पाँच परसेंट गिर जाएगा, फिर तो आप ऐसे ही सोचते रह जाएंगे। आपको नज़रिया रखना है लंबे समय का, आपको ट्रैक रिकॉर्ड देखना है कंपनी का, आगे के इन्वेस्टमेंट प्लान देखने हैं, मैनेजमेंट का यहाँ पर विजन देखना है और फंडामेंटल्स देखने हैं। बस इतना देखना है और बाकी आपको पेशेंस के साथ उसको होल्ड करना है। बाकी आपको रिजल्ट अच्छे ही मिलेंगे। हर सेक्टर का देखिए एक बुरा टाइम आता है, एक अच्छा टाइम आता है। तो chemical sector का बुरा टाइम चल रहा था, अब अच्छा टाइम आएगा। तो जब बुरे टाइम में जिसने पेशेंस के साथ होल्ड किया उनको फल मिलेगा अब अच्छे टाइम में। चलिए deepak nitrite भी करंट मार्केट प्राइस पे बाय है और हर गिरावट पे डेफिनेटली एक अपॉर्चुनिटी deepak nitrite में नज़र आएगी। इसके बाद है क्लीन साइंस, एक और शानदार डेट फ्री ज़बरदस्त स्पेशलिटी केमिकल की मार्केट लीडर कंपनी। इसमें भी ऐसा प्रतीत हो रहा है कि यहाँ पर BOTTOM बन चुका है और एक ये बेस क्रिएट हो चुका है और स्टॉक में बाइंग देखिए आप तो वॉल्यूम के साथ यहाँ पर इस कंसोलिडेशन जोन में एक्यूमुलेशन किया जा रहा है, तो इस स्टॉक को भी बाय कर सकते हैं। स्टॉक अगर तेरह सौ के आसपास आता है तो यहाँ पर और एक्यूमुलेट कर सकते हैं क्लीन साइंस को। विनती ऑर्गेनिक्स ज़रूर यहाँ पर आ रही है इसके कंपटीशन में, लेकिन क्लीन साइंस की बात की जाए तो कहीं ना कहीं इसके फंडामेंटल्स और जो मैनेजमेंट की एक्सपर्टीज़ हैं, जो टेक्नोक्रेट मैनेजमेंट है, वो मुझे पसंद आता है। हालांकि विनती ऑर्गेनिक्स भी बहुत अच्छी कंपनी है, उसको भी आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर एसआरएफ की, इसके बारे में क्या ही बात करें। एसआरएफ एज ऑलवेज Must buy, must buy in the portfolio. ज़बरदस्त यहाँ पर एक डिमांड आती है। देखिए ये जो एक लेवल है ना, इसका एक ऐसा लेवल है भैया, इससे नीचे जाता ही नहीं। यहाँ पर खरीदार बैठे हुए हैं, भर भर के यहाँ पर झोली भर लेते हैं। तो यहाँ पर आई होप आपने बाय किया होगा, नहीं किया तो कोई बात नहीं, इस लेवल पे भी बाय कर लीजिए और नजरिया रखिए लंबे समय का, क्योंकि एस आर एफ शानदार कंपनी है, एक ज़बरदस्त मैनेजमेंट विजन वाली कंपनी है, केपेक्स प्लान कंपनी के अच्छे हैं, आगे कंपनी की ग्रोथ यहाँ पर हमको 20% के आसपास आती हुई देखने को मिल सकती है। फ्लोरीन केमिस्ट्री में भी मार्केट लीडर कंपनी है, डोमेस्टिक की मैं बात कर रहा हूँ। उसके बाद एक और फ्लोरीन केमिस्ट्री की कंपनी है नवीन फ्लोरीन, इसमें भी ज़बरदस्त गिरावट आई थी। मैनेजमेंट के जो, जो राधेश वेलिंग है उनका रेजिग्नेशन की वजह से यहाँ पर स्टॉक में गिरावट आई, लेकिन उसके बाद एक ज़बरदस्त यहाँ पर स्टॉक BOTTOM बना के ऊपर जाता हुआ देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर देखिए chemical sector की पर्टिकुलरली मैं बात करूँ तो यहाँ पर कई सारी रिपोर्ट्स, मैनेजमेंट के इंटरव्यूज से कहीं ना कहीं ऑप्टिमिज्म नज़र आ रहा है कि डिमांड वापस से आ रही है, डिमांड वापस से क्रिएट हो रही है। जो केमिकल के प्राइसेस थे ग्लोबल मार्केट्स में वो वापस इंप्रूव होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो इसकी वजह से जो कंपनीज हैं chemical sector की, जो मार्केट लीडर कंपनीज हैं, वो यहाँ से इंप्रूव परफॉर्मेंस शो कर सकती है आगे आने वाले क्वार्टर्स में। तो डेफिनेटली आप यहाँ पर धीरे-धीरे इनको एक्यूमुलेट कर सकते हैं। इसके बाद एक फर्टिलाइज़र कंपनी में ज़रूर डिस्कस करूँगा, वो है दीपक फर्टिलाइज़र। इसको मैंने Breakout Stocks में कंसिडर किया था, लेकिन अभी इसको मैं थोड़ा सा पोजिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से कंसिडर करूंगा। दीपक फर्टिलाइज़र को क्यों यहाँ पर कंसिडर किया जा रहा है? सबसे पहले तो टेक्निकली बहुत ही ज़बरदस्त पैटर्न है, नीचे आप वॉल्यूम देख सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि ये स्टॉक यहाँ पर नहीं रुकने वाला, ये स्टॉक अब यहाँ से अच्छा खासा अपने ऑल टाइम हाई तक जाता हुआ देखने को मिल सकता है। ये तो टेक्निकल रीज़न हो गया एक, ठीक है। फंडामेंटल रीज़न मैं आपको बताता हूँ। फंडामेंटल रीज़न है कि Deepak fertiliser one of the largest ammonia producer है इंडिया में, ठीक है, अमोनिया प्रोड्यूसर। और अमोनिया के प्राइसेस काफ़ी गिरे थे अभी कुछ टाइम पहले, तो दीपक फर्टिलाइजर के स्टॉक में काफ़ी करेक्शन हुई, लेकिन अब सिचुएशन बदल गई है। अमोनिया के प्राइसेस लगातार ग्लोबल मार्केट्स में इंक्रीज हो रहे हैं और अमोनिया के प्राइसेस यहाँ पर इंप्रूव होने की वजह से being a largest ammonia producer Deepak fertiliser को काफ़ी इसका फ़ायदा हो सकता है। तीसरा अभी लेटेस्ट अपडेट है कि गवर्नमेंट यहाँ पर करीब तेरह हज़ार चौदह हज़ार करोड़ के आसपास का लोकेशन कर रही है फॉर फर्टिलाइज़र सब्सिडी। तो इसका फ़ायदा सारी फर्टिलाइज़र कंपनी को, अगर आप देखेंगे दीपक फर्टिलाइज़र या फिर दूसरे जो फर्टिलाइज़र कंपनीज हैं उनको फ़ायदा होता हुआ देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से स्टॉक भी वहाँ पर जो है पॉजिटिव रिएक्ट कर रहे हैं। तो डेफिनेटली दीपक फर्टिलाइज़र अच्छा नज़र आ रहा है टेक्निकल चार्ट पे, फंडामेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से फंडामेंटल्स भी अच्छे हैं कंपनी के, ग्रुप भी अच्छा है, तो दीपक फर्टिलाइज़र को भी आप ज़रूर ऐड कर सकते हैं अपने शॉर्ट टू मीडियम टर्म के पोर्टफोलियो में दीपक फर्टिलाइज़र। अब इसके बाद दो कंपनी और हैं जो आपको ज़रूर रडार पर रखनी है। पहली है विष्णु केमिकल, ठीक है, और दूसरी है जुबिलेंट इंग्रीविया। ये दोनों कंपनीज थोड़ा सा अभी प्रेशर में चल रही है। जुबिलेंट इंग्रीविया का थोड़ा सा यहाँ पर अभी इश्यू चल रहा है इनके लाइफ साइंसेज सेगमेंट में, which is not looking promising as of now, but आगे जिस प्रकार का केपेक्स है कंपनी का स्पेशलिटी केमिकल में, ये एक डार्क हॉर्स हो सकती है। और विष्णु केमिकल भी ज़बरदस्त कंपनी है, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट है इनके पास, बेरियम सल्फेट, क्रोमियम में काफ़ी बड़ा इनका मार्केट शेयर है और मैनेजमेंट का कहना है कि रेवेन्यू डबल कर रहे हैं ये एफ आई ट्वेंटी सिक्स तक, उसके लिए काम भी कर रहे हैं, वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स भी लॉन्च कर रहे हैं। तो ये दो कंपनीज भी आप अपने portfolio में छोटा मोटा लोकेशन दे सकते हैं। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और chemical sector पे आपकी क्या राय है वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.